जीतेगा INDIA, खेलेगा INDIA, पढ़ेगा INDIA, लोटेगा INDIA, हंसेगा INDIA, रोएगा INDIA. अब INDIA गुलामी का प्रतीक है, वोट फॉर INDIA. क्या मानसिकता है हमारे देश के पीएम की। नाले से गैस निकालो, चाय बनाओ। जो वास्तविकता है जनता समझ चुकी है, जुमलेबाज सरकार है, झूठ बोलती है। भारतीय जनता पार्टी में जिस तरह से बड़े पैमाने पर फूट पड़ी हुई है, उस फूट को तो आप मीडिया वाले लोग दिखाते ही नहीं। हमेशा CONGRESS को कटघरे में खड़ा करने का काम करते हो। देश MODI जी चला रहे हैं, CONGRESS नहीं चला रही। 9.5 साल से देश MODI जी के हाथ में है। पेंशन लोगों की छीनी जा रही है, बैंकें बंद करी जा रही हैं, शिक्षा महंगी कर दी गई है, स्कूल तोड़े जा रहे हैं, हॉस्पिटल बंद करे जा रहे हैं। अच्छा चल रहा है देश। आटे पे टैक्स दे रहे हैं, महंगाई चरम सीमा पे, गैस की सब्सिडी खा गए, टॉप चल रहा है देश। हम भुखमरी में आ गए टॉप क्लास पे। पाकिस्तान की हालत हमसे अच्छी है। हमारा रुपया अफगानिस्तान से ज्यादा कमजोर हो गया है। MODI जी कहते थे जिस देश का रुपया गिरता है उस देश का प्रधानमंत्री गिरा हुआ होता है। कि आप गरीबों की झोपड़ियां उखाड़ रहे हैं।
लेकिन वही,
अगर ऐसे आवास योजना से घर मिल रहे होते तो लोगों के घर तोड़ने ना पड़ते। समझ में आई? दया पे सरकार चल रही है हमारे देश की। आज पूरा देश उद्योगपतियों के हाथ में दे दिया है, केवल देश को बेवकूफ बना दिया। काला धन कहाँ गया बहन जी? फिर काला धन तो MODI जी 6 महीने में ला रहे थे, अब वो कहाँ गया?
नमस्कार, मेरा नाम है नूरजहाँ और इस वक्त मैं मौजूद हूँ JANTAR MANTAR पे। जिस तरीके से जो विधानसभा के चुनाव है जो 5 राज्यों में होने वाले हैं उनका ऐलान हो चुका है और हमारे साथ मौजूद है CONGRESS के नेता, तो उन्हीं को इसी चीज़ को लेकर हम बात करेंगे। जो चुनाव होने वाले हैं क्या कहेंगे उस पर?
पूरे 5 राज्यों में बहुमत के साथ CONGRESS पार्टी सरकार बनाने वाली है। भारतीय जनता पार्टी में जिस तरह से बड़े पैमाने पर फूट पड़ी हुई है, उस फूट को तो आप मीडिया वाले लोग दिखाते ही नहीं। हमेशा CONGRESS को कटघरे में खड़ा करने का काम करते हो। देश MODI जी चला रहे हैं, CONGRESS नहीं चला रही। 9.5 साल से देश MODI जी के हाथ में है।
तो अच्छी तो सही तो चल रहा है देश,
आज पेंशन है, हाँ, पेंशन लोगों की छीनी जा रही है, बैंकें बंद करी जा रही हैं, शिक्षा महंगी कर दी गई है, स्कूल तोड़े जा रहे हैं, हॉस्पिटल बंद करे जा रहे हैं। अच्छा चल रहा है देश। आटे पे टैक्स दे रहे हैं, महंगाई चरम सीमा पे, गैस की सब्सिडी खा गए, टॉप चल रहा है देश। हम भुखमरी में आ गए टॉप क्लास पे। पाकिस्तान की हालत हमसे अच्छी है। हमारा रुपया अफगानिस्तान से ज़्यादा कमज़ोर हो गया है। MODI जी कहते थे जिस देश का रुपया गिरता है उस देश का प्रधानमंत्री गिरा हुआ होता है।
लेकिन वही जो दूसरे देश हैं उनसे इतने अच्छे संबंध बनाए हैं G20 के माध्यम से, आपने देखा होगा,
हाँ। देखिए, वो भी एक प्रोपगंडा था। G20 की अध्यक्षता करने का अवसर 2 साल पहले था, लेकिन वो 2024 के चुनाव को मद्देनजर रखते हुए प्रधानमंत्री MODI जी ने स्क्वायर कट खेलते हुए 2023 में इस समय रखा कि हम रखेंगे G20 की अध्यक्षता तो देश में नाम होगा, MODI है तो मुमकिन है।
तो नाम नहीं हुआ है क्या?
कोई नाम नहीं हुआ। किस तरह से देखिए प्रोपगंडा कि आप गरीबों की झोपड़ियाँ उखाड़ रहे हैं। मतलब ऐसा कभी हमारे देश में प्रोग्राम ही नहीं हुआ। या
तो आवास योजना चलाई है ना, लोगों को रोजगार दे रहे हैं, घर दे रहे हैं।
अगर ऐसे आवास योजना से घर मिल रहे होते तो लोगों के घर तोड़ने ना पड़ते। समझ में आई? कितनी झोपड़ियाँ, 150 झोपड़ी तोड़ी गई हैं जब G20 था हमारे दिल्ली में। समझ में आया? और देश में ना जाने कितने लोगों की झोपड़ियाँ तोड़ दी गई। आप उत्तराखंड में भूल गई जोशी मठ, उसे भी किनारे करने का कांड शुरू कर दिया था सरकार ने। तो सरकार की आज जो वास्तविकता है जनता समझ चुकी है। जुमलेबाज सरकार है, झूठ बोलती है। कहाँ
आप जुमलेबाज बोल रहे हैं, सरकार इतना काम कर रही है, न्याय कर रही है।
2000 के नोट में चिप मिल गई होगी तुम्हें, हरीश चंद्र की सरकार है? 5 ट्रिलियन अर्थव्यवस्था हो गई होगी, हरीश चंद्र जी ने वादा किया था, है? जीतेगा INDIA, खेलेगा INDIA, पढ़ेगा INDIA, लोटेगा INDIA, हंसेगा INDIA, रोएगा INDIA. अब INDIA गुलामी का प्रतीक है, वोट फॉर INDIA. क्या मानसिकता है हमारे देश के पीएम की। नाले से गैस निकालो, चाय बनाओ, गटर से।
एक गरीब का बेटा जो नेता बन गया है तो आपको बहुत दर्द हो रहा है।
ना ना ना, गरीबों का ही देश है, गरीबी नेता है यहाँ पे सब, कोई अमीर है ही नहीं। अमीरों के तो गिने चुने नेता हैं, गरीबी नेता बनता है इस देश में। तभी तो आज कुछ उद्योगपति जिन्होंने आज देश में अपना प्रधानमंत्री बनाया है, षड्यंत्र पूर्वक अन्ना हजारे के आंदोलन से शुरुआत हुई, जो कि एक इवेंट था, सोच समझ के किया गया था। हेलीकॉप्टर में बैठ के आए थे अंबानी जी के में 2014 में शपथ लेने, हमारे देश के prime minister of India mister Modi ji. तो ये किसके प्रधानमंत्री हैं ये देश जान चुका है। समझ में आया? आज जो कुछ आज तक सरकार ने लाभ अर्जित किया है वो सरकार ने नहीं अर्जित किया, वो अर्जित किया उद्योगपति ने, सेठ जी ने। समझ में आया? देश की जनता को कोई लाभ नहीं। किसी के टीडीए मार लिया, किसी को नौकरी से निकाल दिया, किसी की पेंशन मार ली। इस प्रकार से तो सरकार चल रही है हमारे देश की, दया पे सरकार चल रही है हमारे देश की। आज पूरा देश उद्योगपतियों के हाथ में दे दिया है, तो ये देश समझ चुका है।
आप ऐसा कह रहे हैं, लेकिन भ्रष्टाचार को आप देख सकते हैं, जैसे SANJAY SINGH ने जो शराब घोटाला करा उसको पकड़ा गया ना,
कहाँ भैया घोटाला पकड़ा गया? कहाँ है रुपया? कहाँ से आया रुपया? किन्ने दिया रुपया और कहाँ गया रुपया? केवल देश को बेवकूफ़ बना दिया, जैसे वो लाल डायरी के नाम पे। अब राजस्थान में लाल डायरी ढूंढना है देश, ना कोई डायरी है ना कुछ है। MODI जी को सब मालूम है डायरी में क्या लिखा है, लेकिन आज तक देखी नहीं अगले ने डायरी। ऐसी सबको मालूम है 100 करोड़ का घोटाला हुआ है, ना 100 करोड़ ईडी ने देखे, ना SANJAY SINGH जी ने देखे, ना किसी ने देखे।
देखे होंगे तभी तो गिरफ्तार किया है, देखे होंगे ना।
तो कहाँ है फिर? देखे तो फिर चले कहाँ गए? धरती खा गई, आसमान निकल गया, या ईडी खा गई? कहाँ है वो 100 करोड़ रुपया? आप किसी इज्जतदार नेता को किस तरह से आज कानून का दुरुपयोग करके प्रताड़ित कर रहे हैं, देश देख रहा है। शुभेंदु अधिकारी के घर क्यों नहीं जा रही ईडी? पुलवामा के कातिलों के घर क्यों नहीं जा रही ईडी सीबीआई?
उन्होंने कुछ नहीं करा होगा तभी तो नहीं जा रही है। उन आम आदमी की पार्टी के जो नेता है मनीष सिसोदिया, SANJAY SINGH, उन्होंने करा है जब घोटाला तभी तो पकड़ा गया ना उन्हें।
अच्छा, अजीत पवार जी, अच्छा, जो बीजेपी में आ जाए तो फिर आप उनके लिए भी यही बोलोगे इनने कुछ नहीं किया। मतलब बीजेपी में हो तो कुछ नहीं किया, विपक्ष में हो तो सब कुछ किया, झूठे ही लगा दो। काला धन कहाँ गया बहन जी फिर? काला धन तो MODI जी 6 महीने में ला रहे थे, अब वो कहाँ गया काला धन?
लाओगे नहीं लाओगे ना, फिर उल्लू बना दो, फिर उल्लू बना दो।
लेकिन देखा होगा ना, भ्रष्टाचार तो कम हुआ है ना।
अब काले धन पे बात मत करना। आप जब CONGRESS की सरकार थी तब काला धन बाबा कहता था रामदेव, धरती से लेकर चंद्रमा तक सीढ़ी बन जाएंगी। अब नहीं बनेगी, अब चंद्रमा दूर चला गया क्या? अब कहाँ है काला धन? तो ये है तुम्हारे लोगों की सच्चाई कि आप लोग MODI जी को किस प्रकार से महान बनाने का प्रयास कर रहे हो। झूठा आदमी, भ्रष्टाचारी आदमी कभी महान नहीं बन सकता, इस बात को याद रखना। सच आज देश जानता है। 5 राज्यों के चुनाव में आप देख लेना, पूर्ण बहुमत की सरकार CONGRESS पार्टी बनाने जा रही है।
आप CONGRESS पार्टी की बात कर रहे हैं, आपने राहुल गांधी को देखा जो कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसमें वो कह रहे हैं कि छत्तीसगढ़ में सरकार जा रही है और फिर वही बात बाद में कहते हैं कि नहीं सॉरी सॉरी आ रही है।
कोई बात नहीं, नेता हैं राहुल गांधी जी, आप जैसे लोगों को अगर वो इस प्रकार से नहीं बोलेंगे तो तुम्हारी दाल रोटी कैसे चलेगी? उन्हें ख्याल रखना पड़ता है। आप लोगों के व्यूवर्स कहाँ आ रहे हैं, कहाँ आ रहे हैं व्यूअरशिप? उस पर तो सारा शिकंजा कस दिया MODI जी ने कि आप यूट्यूब आप आज़ादी से चला ही नहीं सकते। तो भाई राहुल गांधी जी से बहुत सारे लोगों की दाल रोटी चल रही है कि राहुल गांधी ने आज ये टी शर्ट पहन ली, राहुल गांधी ने आज दाढ़ी बना ली, राहुल गांधी रावण लग रहा है, राहुल गांधी सद्दाम, सुनो सद्दाम हुसैन।
आपके नेता को पप्पू बोला जाता है,
अरे आप लोगों की दाल रोटी चल रही है इस पे, देश जानता है राहुल गांधी जी क्या है। छत्तीसगढ़ में जो आप कह रही हैं पुनः सरकार बनेगी CONGRESS की, मध्य प्रदेश में भी आएंगे, राजस्थान में भी आएंगे, मिजोरम में भी आएंगे, सब जगह CONGRESS पार्टी सरकार बनाने जा रही है। आप चिंता मत करो।
लेकिन वही भाजपा कह रही है आप लिख के लो 47 तक वो एकदम विकास वो बनाएंगे देश को।
सपने देखने की सबको आज़ादी है, देख सकते हैं। समझ में आया? आज अगर इतने ही, अगर उन्हें इतने ही पक्के थे तो फिर ईडी सीबीआई को दुरुपयोग क्यों कर रहे हो? आओ ना, आमने सामने मैदान में लड़ो। नहीं लड़ सकते ना, जनता के सामने आते ही नहीं MODI जी।
आप एकदम MODI के खिलाफ बोल रहे हैं,
हम सच बोल रहे हैं, आपको लग रहा है MODI जी के खिलाफ बोल रहे हैं।
MODI जी का डंका बज रहा है हर जगह देश में।
आज MODI जी को के साथ कोई खड़ा होना पसंद नहीं करता। जो MODI जी के सहयोगी दल थे आज सारे उनसे दूर हैं। सबको नरेंद्र MODI जी ने धोखा दिया, सबके साथ विश्वासघात किया, जैसे देश के साथ किया वैसे ही अपने सहयोगियों के साथ किया। सबसे बड़ा उदाहरण है शिवसेना, सबसे बड़ा उदाहरण है शिवसेना। क्या किया शिवसेना के साथ? ऐसा ही MODI जी ने अपने साथ जुड़े सभी दलों की ज़मीन समाप्त कर दी है। आज जो उनके साथ 38 गठबंधन में जो दल है, आने वाले समय में वो समाप्त हो जाएंगे, उन्हें कोई नहीं पूछेगा।
ठीक है, तो जैसा कि आपने देखा ये हमारे साथ थे CONGRESS के नेता जो कह रहे हैं कि जो भी 5 राज्यों में चुनाव होने वाले हैं उसमें CONGRESS की ही सरकार आएगी और जो 2024 के भी चुनाव है उसमें भी CONGRESS की ही सरकार आएगी। तो आगे की जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें JANHIT AWAZ.